तमिलनाडु के Madurai में तेल के गोदाम में आग लगने से अफरा तफरी मच गई। आग की वजह से पूरे इलाके में धुआं फैल गया। फायर ब्रिगेड की छह गाड़ियों और पचास से ज्यादा फायर फाइटर्स ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। उत्तराखंड के सी एम त्रिवेंद्र सिंह रावत आज पार्टी नेताओं से बैठक में मंत्रियों के विभागों के बंटवारे पर चर्चा करेंगे। इससे पहले कल उन्होंने दिल्ली में पी एम मोदी से मुलाकात की। सी एम रावत के मुताबिक पी एम ने उन्हें भ्रष्टाचार मुक्त और पारदर्शी सरकार चलाने की नसीहत दी। त्रिवेंद्र सिंह रावत गृहमंत्री राजनाथ सिंह और बी जे पी अध्यक्ष अमित शाह से भी मिले। पटना में बिहार दिवस के मौके पर आयोजित कार्यक्रम के दौरान आर जे डी प्रमुख लालू यादव और उनका परिवार नजर नहीं आया। सी एम नीतीश कुमार ने तीन दिन तक चलने वाले कार्यक्रम का उद्घाटन किया। मंच पर डिप्टी सी एम तेजस्वी यादव के लिए कुर्सी रखी गई थी, लेकिन वो भी कार्यक्रम में नहीं पहुंचे। राज्य के शिक्षा मंत्री अशोक चौधरी के मुताबिक लालू के परिवार को कार्यक्रम का न्यौता दिया गया था, लेकिन वो उनके नहीं आने की वजह नहीं बता पाए। बिहार दिवस को लेकर राज्य में कई जगह कार्यक्रमों के आयोजन के साथ ही मामले पर सियासत भी शुरू हो गई है। बी जे पी ने बिहार दिवस को एन डी ए की देन बताया है, तो जे डी यू ने सी एम नीतीश कुमार को इसका श्रेय दिया है। वहीं पूर्व सी एम जीतन राम मांझी ने कहा है कि नीतीश कुमार को हर काम का श्रेय लेने की पुरानी आदत है। पश्चिम बंगाल के वेस्ट मिदनापुर जिले में एक कट्टर नक्सली मोदीराम सिंह सरदार और उसकी पत्नी कविता सिंह ने एस पी ऑफिस पहुंचकर सरेंडर कर दिया। मोदीराम सिंह के खिलाफ तेईस से ज्यादा मामले दर्ज हैं, जिसमें झारखंड के सांसद सुनील महतो की हत्या का मामला भी शामिल है। पश्चिम बंगाल के बर्धमान जिले में नेशनल हाईवे दो पर एक तेज रफ्तार टैंकर ने कार को टक्कर मार दी। हादसे में कार में सवार एक ही परिवार के सात लोगों की मौत हो गई। हादसा उस वक्त हुआ जब कार को ओवरटेक करने के दौरान टैंकर बेकाबू होकर पलट गया और दोनों गाड़ियों में आग लग गई। हादसे से नाराज लोगों ने सड़क पर जाम लगा दिया। कलाकारों के लिए काम करने वाली सूरत की संस्था गुजरात कला प्रतिष्ठान ने पी एम मोदी को कुछ चुनिंदा पेंटिंग पेश की। पी एम के जन्मस्थान वडनगर में आयोजित एक पेंटिंग कंपटीशन के दौरान बनाए गए छह सौ से ज्यादा पेंटिंग में से पच्चीस पेंटिंग दिल्ली आकर पी एम को सौंपी गई।
सब पेंटिंग में से पच्चीस सिलेक्टेड पेंटिंग हमने ऐसा सोचा कि नरेंद्र भाई की जब जन्मभूमि है वहाँ पे हमने काम किया है तो क्यों ना उनको गिफ्ट करें, तो उनमें से पच्चीस पेंटिंग सिलेक्ट करके हम उनको आज देने के लिए आए थे।
नागपुर में बाइक पर आए दो लुटेरों ने डी सी पी के पिता को लूट लिया। डी सी पी दीपाली मासिरकर के पिता रविंद्र मासिरकर का डेढ़ लाख रुपए से भरा बैग छीनकर बदमाश फरार हो गए। इस वारदात को लेकर पुलिस की किरकिरी हो रही है। झारखंड के देवघर में सैकड़ों किन्नरों ने आठ किलोमीटर लंबी कलश यात्रा निकाली। किन्नरों ने मनोकामना पूरी करने के लिए भोले बाबा का शुक्रिया अदा किया। कलश यात्रा में देश भर के कई हिस्सों से पहुंचे किन्नरों ने हिस्सा लिया। इस दौरान किन्नरों ने जमकर नाच गाना भी किया। गुजरात के जूनागढ़ में गिर नेशनल पार्क के एक रिजॉर्ट में तीन बब्बर शेरों के घूमने का वीडियो सामने आया है। रिजॉर्ट में लगे सी सी टी वी कैमरों में शेरों की चहलकदमी रिकॉर्ड हो गई। वीडियो में एक के बाद एक तीन शेर दीवार कूद कर घुसते नजर आ रहे हैं। कुछ देर बाद शेर जंगल की ओर निकल गए। वीडियो पिछले साल नवंबर का बताया जा रहा है।